प्यार से कहना धनकार जी साथ संगत जी, कॉल कटर समागम के दूसरे दिन आज अब ये सेवदल रैली का रूप देख रहे हैं वर्शों वर्श से हमारे मिशन के बच्चे, जवान, भेने मिशन की और देश की सेवा में लगे हुए हैं और हमेशा मोके ढूंडते हैं कि हमें कब सेवा का मोका मिले हो और हम सेवा कर पाएं अभी आपने देखा 23 परवरी को भी देश के 263 रेल्वे स्टेशन पर सफाई की गई और अनेकों अस्पतालों में भी सफाई की गई जिसमें से डेली में एक बहुत बड़ा टीवी हॉस्पिटल था और वो टीवी हॉस्पिटल होने के कारण उतर कोई घुसना भी नहीं चाहता और आप महापुर्शों ने जाके उसका एक एक कोना साफ करा इसी परकार समालखा साथ संगा जी इसी परकार समालखा में भी जो हमारी समागम ग्राउंड है उसके आसपास के चार गाउं को गोद लिया गया है डॉप्ट किया गया तहां कि उन्हें हम सुन्दर बना पाएं और साथ संगा जी अनेकों स्थानों पर पेड़ पोदे लगाए गए और यह सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि दुनिया के काफी देशों में सफाई अभ्यान और ट्री प्लांटेशन की ड्राइब्स मिशन के दुआरा चलाई गई है एफ्रिका में उन्होंने एक प्लाइब भी की थोड़ दिन पहले दो यतीन दिन पहले ही इंगलें से भी एक मैसेज आया डेड़ सो बच्चों ने मिशन के दो हजार पेड लगाए आप सब के अंदर सेवा के प्रतिसमर्पित भावना है यह तभी संभव है साथ संग जी बावजी not only wanted us to be spiritual individuals but he wanted us to be spiritually strong responsible citizens of a country and the planet और यह सब तभी हो पाएगा जब हमारे अंदर सेवा की भावना बिना किसी ओधे के या पदवी के या अपनी किसी खुदगर्जी के कारण होगी सेवा सिर्फ सेवा भावना से होगी और समर्पित भावना से होगी और हुकम में रहके होएगी साथ संग जी बावा जी ने तो यहां तक कहा कि they also serve who stand and wait तो नरंकार किरपा करे इस तरह से बिना किसी खुदगर्जी के सेवा भावना सब के अंदर आ जाए साथ संग जी प्यार से कहना धन नरंकार जी